हेलो बच्चों कैसे हैं आप हम चर्चा कर रहे थे types of chemical reaction जिसमें हम अभी हम decomposition reaction के बारे में चर्चा कर रहे थे हमने देखा था कि उसकी तीन टाइप है कल हमने types of reaction और उसमें हम थर्मल डिकंपोशन reaction के बारे में पड़ा था आज हम पढ़ेंगे बेटा electrolytic decomposition reaction के बारे यह भी decomposition reaction का ही पार्ट है और फिर आज हम तीसरा पार्ट भी पढ़ेंगे इसका जो है photo decomposition reaction यह simply उसको photolysis भी बोलते हैं तो चलो बच्चों शुरू करते हैं समय बिना समय कवाए तो जो electrolytic decomposition reaction है यह basically इसको electrolysis भी बोलते हैं यह एक्सप्रीमेंट जो हमको बताया जाता है करणे के लिए यह समझने के लिए वो है Experiment ट्यक्वेट टीकंपोशन बाइठ्ट्री ऐलेक्ट्रिक एलेक्ट्रिक एलेक्ट्रिक अनेरजी और ईलेक्ट्रोलीसिस ऑवा इलेक्ट्रोलिस होटर हम करेंगे तो हमको समझेगा कि क तो इक पॉस्ट येश्विशू सुछू को मों जाता है तो यहां पे दो इलेमेंट यह एक कमपोउन्न बनाते लेकिन değiş activity अधर करते हैं एक सिंपिलराभ़ सबस्टेंसिश तो यह पे बेटँ हम चर्चा कर रहे है वह यह छोट ने वाटर, तो लेट इस सी, यह कैसे डिकम्पोज होता है, तो जो हमको एक्षिप्ट करने के लिए दिया है, तो उसमें क्या बोला गया है, हमको टेक ए प्लास्टिक मुग, मुझे नहीं लगता आप मैसे कोई ऐसा कुछ करने वाला है, अपकी इतनी अगर आप रुची में रखते हैं, आप साइंटिस्ट बनना चाहते तो पेसे जुरू गरेंगे, लेकन मुझे नहीं लगता आपके होमोग चेक करके, मुझे नहीं लगता, आप लोग ऐसा कुछ करन फिर कनेक्ट से टीर शुट इंगे उसका लिटरी कार्बरोट बैट्र भानव बैटरी फिर फिल्लीया वोटर तु नेरली अहां आप देखेए पानि इसमया डाला गया है फिर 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 फि कर रहे हो एक कर रहे हैं सिंपल आ लेक्रोड को उपर रखने तेस्ट तूब चुब को ये स्टेंड के साद इसको अटाच करना इसको इसमें डिप करना और रुद्टा रखना है ताकि आपका इसमें ये इलेक्रोड इसमें डूबाना जूमना चाहे स्पाना that's how it is has to be done फिर फिर फोल एर इंट में वोल्त को ऑन एंगे एंगेंगे जिसेग यह आप इस बैटरी को आन करेंगे पुब्ल निकलना शिरू हो जाएंगे तो उबसेए इस बाप्रेट आप लूत गारगेश्व चाहिए पानी की सतर है यह फूल थी दोनू में एक ही थी फुल थी लेकिन जैसे हमने इसको इसको पास किया तो पानी का इनका स्थर नीच आने लगेगा तो कि वहाँ गास जनरेट हो रही है that's why it's happy फिर allow it to run till sufficient amount of gases have been collected in the two test no switch of the battery so the following results क्या क्या observation क्या क्या हमारा the test tube covering the cathode of the gas collected in the double than of the gas collected in the test tube covering anode मुझे इसलका पहले ये वीडियो देखिए फिर हम इस following results के बारे में और चर्चा करें if we connect an electrolyzer filled with distilled water to a source of direct current we can observe a slow evolution of gases after some time we notice that the volume of the gas released at the cathode is double that of the gas formed at the anode to identify the gaseous products of the reaction we collect each gas in a test tube and check its behavior in the presence of a glowing splint the characteristic cracking sound proves that the gas released at the cathode is hydrogen the ignition of the glowing splint is evidence of the gas collected from the anode is oxygen which supports combustion तो अपने देखा इस वीडियो में क्या हो रहा है और रहा है अभी तो आपने फिल इसको देखा हो देखा हो देखा हो देखा हो देखा इस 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 नोए इस नोए पहला है है किनी बैटरी सेल में कैसो नेगेटिव होता है और पॉस्टिव होता है कैथोड पी जगह क्या होता है ग्यास जादा है डबल अमोंट है ग्यास जो आनोड के वहां हो ही इसका कहने का मत्दब जो आनो आपने वीडियो में देखा इस ने उसने श्कु पर लिकिन रिकाल हो भी आप ने देखा जैसे उसने इसको ज़्क यह बिर्युकव तब्यर है बर्नें एक आगला कि आपने यह यूदम के बाइब सेखा सब्सक्राइब आपने वाटर लिया उसको अपने एलेक्रिक करेंट पास किया और अपू क्या मिला है जो इलेक्ट्रो लिटिक डिकम्पोशन रेक्शन अभी हम एक और देखेंगे जो लास पाट इसका और इसी में और कुछ एक्जाम्पल्स भी हैं जैसे एलेक्ट्रो लिटिकम्पोशन आप मोल्टन सोडियूम क्लोराइड वी इलेक्ट्रिक से पास करेंगा आपको अल्मुनिया मेटल मिलेगा और ऑक्सिजन मिलेगा फाट है वो है फोटो डिकम्पोशन रेक्शन बेसि को और अगर लिए वाइट क्लोराइड ने तो यलो सिल्वर ब्रोमाइड लेंगे और उइसको सनलाइड में रखेंगे वो UK्या सिल्वर बन जो याड्यमुनियों इस सिल्वर इक्रियों अजीॉम्पोशन आइग बदकार सिल्वर ग्र्रेयों और शनलीं पुल...इसे आप ये लिखेखे, तो तो और एक है दो लेके वो फोटो का operate क्यों यह एफ्टी और फोट से बनात है कि यह फ्रत रहुता होग चाहिए सिर्ष इसे की णि बिखेंगी सो टेच टेचाने कि अपट्रेचा दाथ क्यों शेल मेलेगे चाहिए Cur peniswa! First, you'll need one gram of silver nitrate and half a gram of table salt. Add enough water to both to completely dissolve them. Once they are both dissolved, add the salt solution to the silver nitrate solution. It will instantly form a dense precipitate of silver chloride. Give it a good shake to thoroughly mix the chemicals. Then let it stand for five minutes to settle down to the bottom. Then pour off the excess liquid. Now you have a solid powder of silver chloride. Get a piece of filter paper or paper towel and dump out the silver chloride onto it. Then carefully spread it out and pack it down into a thin but solid layer. Dry off the powder as much as you can with paper towel, but don't break off the silver chloride layer. Now let the silver chloride dry in a dark place. When it's dry, take it out and then place on top of it a template of something you want imprinted onto the silver chloride. Then place a sheet of glass over the template to hold it flat and steady. When you're ready, shine a very strong light onto the silver chloride. Over the course of 10 minutes, the silver chloride will decompose onto the light to form a negative image of what was placed over it. Modern photography is much better and faster, but this experiment shows you the basic idea. After 10 minutes, remove the glass in a template. And now you have a negative photograph of the template. So hope you understood this concept of how this is happening. And how this photo. This is an old technique. Nowadays it's very fast photography. You don't need all this stuff. But still, this is how old photography, negative. This is how it used to work. So thank you for watching this video. And my homework is very simple. We have studied two of them. You have to write electrolyte decomposition reaction with a diagram. And the other photo decomposition reaction with a diagram. You have to make a good note. And today's code is called Gaura Nga. G-A-U-R-A-N-G-A with red pen. Go Ranga. This is your code for today's homework. Thank you very much. Hare Krishna.